हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ देखिए इस border design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। आप इसे बॉर्डर में या फुल cardigan में, jacket में, किसी भी project में आप इसे डाल सकते हैं। बहुत सुंदर बनता है। देखिए ये, इसे बिगिनर भी बड़े आराम से डाल सकते हैं। बेसिक सिर्फ दो रो का ये पैटर्न है, इसे ही आपने रिपीट करते जाना है। ना तो इसमें ज़्यादा फंदे बढ़ते हैं ना कम होते हैं। जितने फंदे हम सिलाई में डालेंगे सेम उतने ही फंदे रहते हैं इसमें। और ये ऐसे बनकर आता है, देखिए बहुत प्यारा, बहुत सुंदर बन रहा है ये। देखिए बनाने में भी बिल्कुल आसान है, क्योंकि दो रो का ही तो पैटर्न है हमारा। इसके लिए हमने क्या करना है, बारह बारह के मल्टीपल से फंदे डालते जाना है। लास्ट में तीन फंदे हमने एक्स्ट्रा ले लेने हैं। बारह बारह के मल्टीपल से मतलब कि बारह फंदे, बारह फंदे, बारह फंदे, बारह फंदे, लास्ट में जाकर अपने पास तीन फंदे फालतू होने चाहिए, एक्स्ट्रा होने चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से देखिए ये बॉर्डर बनकर आया है। एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, आप इसे बॉर्डर या ऐसे ही फुल cardigan jacket में जैसे भी आप डालना चाहो जिसमें भी डाल सकते हो, ठीक है। बहुत सुंदर लगता है। इसके लिए मैंने सिलाई में फंदे डाल लिए हैं, थर्टी नाइन फंदे लिए हैं मैंने सिलाई पर, थर्टी सिक्स बारह बारह के मल्टीपल से और तीन फंदे एक्स्ट्रा। फर्स्ट रो से ही ये हमारा पैटर्न डलना स्टार्ट हो जाएगा। तो फर्स्ट रो सीधी तरफ से देखिए, पहले फंदे को सीधा बना लेंगे। ये पहली रो है ना, तो पहले फंदे को भी बनाना होता है पहली रो में। इसके बाद हम उतार भी सकते हैं इसे। इसे बनाया, अब क्या करेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, सॉरी धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदों को एक कर देंगे ऐसे। ये एक और ये दो, दो फंदे लिए सिलाई में, इन दोनों फंदों को दो का एक कर दिया। अब चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, ऐसे चार फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ रखेंगे। अब इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे ऐसे, धागा अपनी तरफ रखते हुए। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे उल्टे की तरफ से घुमा लेंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद अब ये एक, दो और ये तीन फंदे हमारे ऐसे लिए सिलाई पर और तीन का एक कर दिया ऐसे। अब चार फंदे फिर से हमारे ये उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब फिर से वही जाली वाले पैटर्न को डालेंगे तो धागा अपनी तरफ रखेंगे, इस फंदे को हम सीधा बना देंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, उल्टे की तरफ से घुमाएंगे क्योंकि हमने उल्टे फंदे बनाने हैं चार। एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे उल्टे बनाए। उल्टे बनाने के बाद अब यहाँ पर हमने तीन का एक करना है। देखिए एक, दो और ये तीन। थोड़े से फंदे आपने लूज डाल लेने हैं क्योंकि हमने इस पैटर्न को फर्स्ट रो से ही स्टार्ट करना है, तो थोड़े से फंदे आपने इसमें लूज डाल लेने हैं, ठीक है। अब यहाँ पर किया तीन का एक, फिर से एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे। आपकी सिलाई में जितने भी फंदे हैं आपने इन्हें वैसे ऐसे ही दोहराते जाना है। अब स्टार्टिंग से देखिए, स्टार्टिंग में हमने क्या किया, एक फंदा हमारा एस स्टिच का है, उसके बाद यहाँ पर किया हमने दो का एक, दो का एक करने के बाद हमने चार फंदे ये उल्टे बना लिए। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा सीधा बनाया हमने, यहाँ पर जाली डल गई, यहाँ पर दो का एक किया था, ये जाली डल गई, हमारे फंदे बराबर हो गए। फिर यहाँ पर उल्टा धागा घुमाते हुए सिलाई पर ये चार फंदे उल्टे बना लिए, यहाँ पर भी हमने जाली डाल ली, यहाँ पर किया तीन का एक, जो फंदा यहाँ पर कम किया उसे यहाँ पर बढ़ा लिया साथ के साथ। तीन का एक करने के बाद फिर से चार फंदे उल्टे, वही जाली वाला पैटर्न, फिर से चार फंदे उल्टे, तीन का एक किया, चार फंदे उल्टे। अब फिर से उसी जाली वाले पैटर्न को डालेंगे तो धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे। ये जाली डल गई। अब उल्टा फंदा बनाना है तो धागा भी सिलाई पर ऐसे उल्टा घुमाना होगा। अब एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे। अब एक, दो, जैसे स्टार्टिंग में देखिए दो का एक किया था, लास्ट में भी हमने ऐसे ही दो का एक करना है। अब धागा दूसरी तरफ करते हुए लास्ट के फंदे को हम सीधा ही बना देंगे। ये एक रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब उल्टी तरफ से हमने पूरी रो उल्टी बना लेनी है, कोई भी डिज़ाइन नहीं डलेगा उल्टी तरफ से। सेकंड रो में हमारा ये सारी रो उल्टी उल्टी ही आएगी। सिर्फ ये ही दो रो हैं जिन्हें पूरी सिलाई में हमने डिज़ाइन में दोहराते जाना है। इसके बाद देखिए और कुछ भी चेंज नहीं आएगा, बिल्कुल सेम ऐसे ही अपनी ये थर्ड रो भी डलेगी। लेकिन एक रो मैं आपको और डालकर दिखाऊंगी ताकि आपको अच्छे से डिज़ाइन समझ में आ जाए और याद हो जाए, ठीक है।
तो ये रो पहले उल्टी उल्टी ऐसे ही बना लेती हूँ। फ्रेंड्स, मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपके लिए आसान और सुंदर पैटर्न लेके आऊँ, तो आप अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दे। वीडियो को अब तक आपने नहीं लाइक किया है तो प्लीज़ लाइक का बटन अभी दबा दें और कमेंट भी किया कीजिए। मुझे आपके कमेंट पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगता है और अच्छे अच्छे डिज़ाइन ढूँढने में लग जाती हूँ मैं, दिमाग लड़ाने में। ये अभी मैंने बॉर्डर बनाया था तो अभी सोचा कि आपके साथ भी साथ के साथ शेयर करूँ। ये फुल cardigan बना रही हूँ मैं, तो cardigan की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, ठीक है। वाइट कलर का बहुत सुंदर cardigan बनाऊंगी। इसके ऊपर जो मैं डिज़ाइन डालूंगी ना, वो आपने मेरी शर्त है कभी नहीं देखा होगा, क्योंकि वो डिज़ाइन भी मैंने अभी बैठे बैठे बस थोड़ा सा बनाया है, इसके ऊपर वो डालूंगी मैं। अब सीधी तरफ से देखिए, सेम वैसे ही रो डलेगी। देखिए ये फर्स्ट फंदे को उतारा, बनाना चाहो तो बना भी सकते हो, ठीक है। अब धागा अपनी तरफ किया, एक दो, दो का एक, दो का एक करने के बाद फिर से एक दो तीन चार फंदे उल्टे। ये जाली वाला फंदा देखिए साथ में आ गया ना हमारे यहाँ पर, ये चार फंदे उल्टे हो गए। अब धागा अपनी तरफ करते हुए ये सीधा फंदा है, इसे सीधा बना देंगे। यहाँ पर हमने जाली डाल दी, देखिए ऐसे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे उल्टे की तरफ से घुमाएंगे और ये जाली वाले फंदे को भी साथ में उल्टा बना लेंगे। देखिए ये एक दो तीन चार, अब यहाँ पर तीन का एक। आपने ये नहीं सोचना है कि ये जाली वाला फंदा है या कौन सा फंदा है, बस आपने गिनते जाना है जैसे मैं गिनती जा रही हूँ, ठीक है। तीन का एक किया, अब ये एक दो तीन चार फंदे उल्टे, देखिए ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को सीधा है, इसे सीधा बनाएंगे और यहाँ पर जाली डाल देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, सिलाई पर ऐसे घुमाएंगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। फिर यहाँ पर करेंगे तीन का एक, फिर चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। अब ये सीधा फंदा है, यहाँ पर धागा अपनी तरफ करते हुए इसे सीधा बना देंगे, जाली डल गई, धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे उल्टे की तरफ से घुमा लेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। अब यहाँ पर कर देंगे दो का एक और ये लास्ट का फंदा सीधा। हमने शुरुआत में और लास्ट में दो का एक करना है, बीच में हमने तीन तीन का एक करते जाना है। तो ऐसे ही आप बनाते जाइए, ऐसा ब्यूटीफुल बॉर्डर आपका बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत प्यारा डिज़ाइन है, तो ज़रूर लाइक शेयर कीजिएगा अपने जो भी नीटिंग करते हैं उनके साथ, ठीक है। तो फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.